मैंने इंस्टेग्राम पर एक सीरीज शुरू की थी यूनीक बिजनस आइडियाज के बारे में काफी लोगों ने उसको पसंद किया और सबसे जादा मुझे यही कॉमेंट मिला कि इस चीज के बारे में आप डीटेल में हमें समझाओ ताकि आम अच्छे से इस बिजनस को कर सक इस बिजनस में कस्टमर कहां से मिलेंगे सबसे बड़ा बेनिट क्या है इस बिजनस का इस तरह के बहुत सरे चीजों को कवर करेंगे ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं स्टेप वन के साथ में स्टेप वन है आपको क्या करना है सबसे पहले आप जहां पर भी रहते होना उ एस बंदे को क्या करना है उसको सबसे पहले आपका contact number देना है ठेक है? कि इस से आप contact कर लो इस के बदले में आप उस travel agent को क्या दोगे? मतलब फ्री में हो क्यों आपका tenant देगा? आप उसको 10 से 20% का commission का commission दोगे हर एक deal पर Now step 3 में आते है step 3 तो agent है उसको भी एक sample kit भीज़ तो ताकि वो उनको दिखा सके या उसके picture share कर सके या आपकी product के बारे में review कर सके ठीक है तो उसको भी पूरा भरोसा रहेगा कि आपका number दे रहे है तो सही बन दे हो आप ठीक है अच्छा इतना सब कुछ बता रहे हैं यह नहीं बता रही हूँ product का है तो चलिए उस पर भी आती हूँ तो देखो जब भी हम travel करते हैं एक comment requirement होती है वो हम सबको होती है और हमेशा होती है और होती रहेगी क्योंकि हम Indian especially वेजीडेरियन को बहुत इशू होता है जहांब भी हम लुब कहीं बाहर गुमने जाते है वो है चाने के चीज़े travel snacks ठीक है इसमें आप package रख सकते हो triple nine से लेके two triple nine अच्छा travel snacks में क्या क्या हो सकता है बहुत कुछ हो सकता है थेपला चकली बोहा सुखी भेल नमकीन these are just some examples बहुत कुछ हो सकता है इस तरह से snacks में now सबसे बड़ा benefit पता है क्या है अगर आप ये business को चालू करोगे तो सबसे पहले तो bulk order आएंगे ठीक है जब कोई गूमने जा रहा है तो आपसे एक packet पुहा तो लेगा नहीं एक packet तो नमकीन लेगा नहीं वो बल्क में लेगे जाएगा क्यों वही आट दस दिन गूमने जा रहे है ठीक है सबसे पहला जी दूसरा dry snacks का एक longer shelf life होता है ये नहीं कि आपको हर दिन बनाना है अगर आज बना है तो आज ही खताम होना चाहिए वरना तो मेरा खराब हो जाएगा यह आपका काफी time तक safe रहेगा जब तक आपको शायद दूसरे customer मिल जाएगे एक और benefit जो मैं लिखना भूल गई वो ये है क्योंकि आप एक combo package type दे रहे हो तो अगर कोई चीज आपके पास नहीं sell हो रही है तो आप उसको combo में थोड़ा थोड़ा करके डाल सकते हो कि next time मैं नहीं बनाओगी पर अभी थोड़ा थोड़ा तो निकल जाए तो आपके पास dead stocks नहीं है एक secret बता हूँ मैं जो आप चीज बेच रहे हो ना it is very common thing पर आप इस तो दिरा really high chances कि आपको वो contact करेंगे और आपसे ये snacks बनवाएंगे आपको fresh मिलेगा बजार में fresh नहीं मिलता कब कपको पकेट रहता तो यह से benefits बता सकते हो जब customer आपको contact करेगा प्लस जब आपका snacks अच्छा होगा homemade होगा तो बंदा खुद कोई और भी trip में जा रहा होगा so this is just one of the ideas मैंने से बहुत सारे ideas की videos बनाएवे हैं पर short form में बनाएवे Instagram पर Instagram पर मैं pritika.lunia के नाम से available हूँ बट यहाँ पर इस series को मैंने शुरू किये यहाँ पर पुरा detail में समझाऊंगी ताकि आप अच्छे से इसको आप business को कर पाओ उमीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा धन्यवाद